हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study help and health में आपका स्वागत है। तो आज आपके लिए न्यू टॉपिक लेके आए कम्युनिकेबल डिजीज में से Malaria. तो आज का अपना टॉपिक कौन सा है? Malaria. आज का अपना टॉपिक कौन सा है? Malaria. तो Malaria को पहले क्या है, जिनो जिनोटिक डिजीज बोलते हैं कि ये जो Malaria है वो जानवरों के द्वारा होता है। तो उसके बाद में क्या आ गया कि अठारह सौ अस्सी के अंदर अठारह सौ अस्सी के अंदर एक साइंटिस्ट आया, उसने क्या किया कि ये डिजीज जो कॉज होती है वो किसके द्वारा होती है? प्लाज्मोडियम के द्वारा। उसने क्या इसको डिस्कवर किया था। तो देखो उसका नाम क्या है, साइंटिस्ट का नाम है चार्लेस एल्फोंस लार्वी। तो साइंटिस्ट का नाम क्या है? चार्लेस एल्फोंस लार्वी। इसने क्या किया था? डिस्कवर किया था प्लाज्मोडियम का। किसका किया था? प्लाज्मोडियम। किसके द्वारा ये क्या होता है? Malaria होता है। और आप एक अदर साइंटिस्ट के नाम को जानता हो कि Malaria के अंदर, तो वो होता है scientist Ronald Ross. Ronald Ross. तो इसने क्या डिस्कवर किया था? Malaria साइकिल को। कौन सा? Malaria cycle. और ये साइकिल होता है वो कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। तो एक होता है एसेक्सुअल और सेकंड होता है सेक्सुअल। एसेक्सुअल किसके अंदर देखा जाता है? ह्यूमन के अंदर। और सेक्सुअल किसके अंदर देखा जाता है? Mosquito के अंदर। ठीक है। तो Malaria क्या है कि पहले इसको जूनोटिक डिजीज बोला जाता था, लेकिन अठारह सौ अस्सी के बाद में एक साइंटिस्ट आया, उसने बोला कि कि प्लाज्मोडियम के द्वारा कॉज होता है Malaria. तो उसका डिस्कवर किसने किया था? चार्ल्स एल्फोंस लार्वी नाम का साइंटिस्ट था, उसने क्या किया था? प्लाज्मोडियम को डिस्कवर किया था। और एक इसमें Malaria जो साइकिल होता है उसकी डिस्कवरी किसने की थी? रोनाल्ड रोस जो साइंटिस्ट है उसने किया था। तो malaria साइकिल दो प्रकार का होता है, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। एसेक्सुअल किसके अंदर? ह्यूमन के अंदर। और सेक्सुअल किसके अंदर है? Mosquito के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट है एसेक्सुअल साइकिल, ये एग्जाम में क्वेश्चन आया है ह्यूमन के द्वारा। तो नेक्स्ट इसके अंदर अपने मीन्स देखते हैं Malaria का। Malaria तो Malaria क्या है? दो वर्ड से मिलकर बना होता है, मल प्लस एरिया।
मल प्लस एरिया, या अपन इसको कह सकते हैं बेड एयर एनवायरमेंट। तो देखो कि जहां का एनवायरमेंट के अंदर गंदी, जहां का एनवायरमेंट गंदा होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि उस जगह चांस किसके होंगे, Malaria के ज्यादा चांस होंगे। उस कंडीशन में जहां का एनवायरमेंट गंदा होगा तो उस कंडीशन में क्या mosquito जो होंगे वो ज्यादा संख्या के अंदर होंगे, जहां की गंदी झोपड़ी बस्तियां वगैरह होगी या स्लम एरिया होगा तो उस कंडीशन में Malaria होने के चांस क्या होंगे, ज्यादा होंगे। मतलब कि जहां का जिस एरिया का एनवायरमेंट गंदा होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, Malaria के चांस ज्यादा होंगे। तो Malaria क्या है, Malaria is plasmodium और क्या है, प्लाज्मोडियम वेक्टर बोर्न डिजीज, और किसका डिसऑर्डर है, ब्लड सेल डिसऑर्डर। और उस सेल में कौन सी होगी मेनली, आर बी सी। तो Malaria क्या है, प्लाज्मोडियम के द्वारा होता है, और ये क्या आती है, वेक्टर बोर्न डिजीज होती है। मतलब वेक्टर का मीन हो गया mosquito के लिए, और बोर्न की mosquito के द्वारा ये जन्म लेने वाली। और ये किसका डिसऑर्डर है, ब्लड सेल डिसऑर्डर। तो ब्लड सेल में मेनली कौन सी होगी, आर बी सी। तो देखो अब जैसे हीमोग्लोबिन होता है तो उसके साथ में क्या होगी, चिपकी रहती है ऑक्सीजन, और ये किसके अंदर पाया जाता है, आर बी सी के अंदर। आर बी सी के अंदर हीमोग्लोबिन प्लस ऑक्सीजन होगी। जब ये इसका क्या होगा, आर बी सी का एक सौ बीस दिन पूरे हो जाएंगे तो क्या होगा, ये ब्रेकडाउन होगी। और इसका ब्रेकडाउन हो कहां होती है, स्प्लीन के अंदर। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, स्प्लीन को क्या कहते हैं, ग्रेव ग्रेवयार्ड ऑफ आर बी सी, कि आर बी सी का कब्रिस्तान किसको कहते हैं, स्प्लीन को कहते हैं। तो आर बी सी इसके अंदर क्या होगी, टूटेगी, तो एंड प्रोडक्ट किसका क्या बनेगा इसके अंदर है, बिलिरुबिन। क्या बनेगा, आर बी सी का एंड प्रोडक्ट है क्या होता है, बिलिरुबिन। तो आर बी सी ये बार बार टूटेगी तो उसके अंदर क्या होगा, स्प्लीन के अंदर, तो स्प्लीन के अंदर क्या होगा, साइज क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो इस कंडीशन में अपने को Malaria के अंदर अपने को स्प्लीनोमेगाली अपने को देखने को मिलेगा। तो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट तो इसके अंदर है Malaria क्या है, क्या क्या है, parasite डिजीज है, जो क्या होती है, सिंगल सेल वाली होती है। कौन सी? सिंगल सेल, जिसको अपने क्या बोलते हैं, यूनिसेलुलर। यूनिसेलुलर क्या बोलते हैं अपने, यूनिसेलुलर। और ये किसके द्वारा होती है, कॉज किसके द्वारा होती है, प्लाज्मोडियम के द्वारा। और ये जो होता है क्या है, ये Malaria वीबीडी, जिसको क्या बोलते हैं, वेक्टर बोर्न डिजीज है। क्या ये वेक्टर बोर्न डिजीज, ये क्या है, वेक्टर बोर्न डिजीज है। और किस पे अटैक करता है बैक्टीरिया, उसको आरबीसी। तो इसके अंदर अपने क्या देखने को मिलती है, आरबीसी डिस्ट्रक्शन होता है। तो उस कंडीशन अपने क्या देखने को मिलता है, जब आरबीसी उसके अंदर नहीं होगी, अपने ब्लड के अंदर कम हो जाएगी, तो उस कंडीशन पर क्या देखने को मिलेगा, एनीमिया कंडीशन मिलेगा। अगर सीवियर फॉर्म में आरबीसी डिस्ट्रक्शन होगा तो अपने क्या बोलेंगे, सीवियर एनीमिया। तो नेक्स्ट अपने देखते हैं इसके अंदर है also known as malaria. Next अपने देखते हैं अदर नेम किसके, Malaria के। तो आल्सो नाउन एज कह सकते हैं इसको अपने, आल्सो नाउन एज कि Malaria किस किस नाम से जाना जाता है। तो रोनाल्ड रोम से, तो उसके अकॉर्डिंग अपने इसको क्या है, रोमन फीवर के नाम से भी जाना जाता है, रोमन फीवर। और इसको क्या है कि जब ये Malaria के अंदर क्या है, जब आरबीसी ब्रेकडाउन होता है तो वो यूरिया यूरिन के थ्रू निकलेगी, तो उसके अंदर क्या होगा, यूरिया की अमाउंट ज्यादा होगी, तो उस कंडीशन में अपने क्या है, उसके यूरिया का कलर कौन सा होगा, ब्लैक। तो उस कंडीशन में अपने क्या बोल सकते हैं इसको, black water fever, black water fever. कि इसके अंदर अपने क्या है, Malaria को क्या कहते हैं, रोमन फीवर भी कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं, ब्लैक वाटर भी फीवर कहते हैं। और अदर नेम इसके अंदर देखो, इसको क्या बोल सकते हैं, टर्सरी फीवर भी बोलते हैं, टर्सरी फीवर। और इसको अपने क्वार्टाइन फीवर भी कहते हैं, क्वार्टाइन फीवर। तो Roman fever, black water fever, ये तो आपको समझ में आए। टर्सरी और क्वार्टाइन देखो, टर्सरी फीवर वो होगा जिसके अंदर जैसे अपने घर पे के अंदर कोई अपने कहते हैं कि अपने रसोई में जाते हैं, अपने बर्तन वगैरह अपने हाथ से गिर जाता है और टूट जाता है, तो अपने क्या बोलते हैं मम्मी को कि मैंने नहीं किया वो, या उसने किया है। तो इसमें अपने वर्ड यूज करेंगे वो है उसने किया है, तो अपने किसके लिए इसमें यूज करेंगे वी ओ वो। तो वी ओ वो, तो वी के अंदर क्या होगा, वाइवेक्स और ओ के मीन्स ओवेली। ये क्या है, mosquito की प्लाज्मोडियम की जो स्पेसीज है तो वो है। तो इसके द्वारा जो क्रिएट होता है वाइवेक्स और ओवेली के द्वारा, तो उसको क्या बोलते हैं, can vivax and ovale can lead करता है, क्या करता है, टर्सरी फीवर को। और क्वार्टाइन फीवर होगा जो अपने क्या कहते हैं, फैल्सीफेरम, फैल्सीफेरम एंड मलेरी। तो उस कंडीशन ये क्या लीड करेगा, falciparum and malaria can lead to quartan fever, ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो गए। और वाइवेक्स और ओवेल्स ओवेली होगा तो वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, टर्सरी फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो इससे अपने यहाँ पे प्लाज्मोडियम की जो स्पेसीज देखेंगे तो उससे पता चल जाएगा कि कौन सी अपने ओवेलिस, ओवेल और फैल्सीफेरम और मलेरी कौन सी है। तो ये Malaria के अदर नेम है, इस नाम से क्वेश्चन आ सकता है कि also known as a Roman fever. और ब्लैक वाटर फीवर भी Malaria को बोलते हैं, टर्सरी फीवर भी बोलते हैं और क्वार्टाइन फीवर भी इसको बोलते हैं। किसको, Malaria को। तो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट अपन डिस्कस करते हैं plasmodium species. Plasmodium species, plasmodium species. तो ऐसे अगर याद नहीं रहेगा तो अपने अपने इसको क्या है, जैसे अपने आप क्या जानते हो, मैच, मैच आप सभी को जानते हो, जब जब मैच होता है फाइनल तो उस कंडीशन में क्या है, विराट कोहली आउट हो जाता है। वो किसकी वजह से, क्योंकि उसको अनुष्का देखने चली जाती है। तो ये एक ट्रिक है, तो इसके थ्रू आपको इजीली याद हो जाएगा। तो मैच है, विराट कोहली क्या हो गया, विराट कोहली फाइनल में आउट हो गया, किसकी वजह से, अनुष्का की वजह से। तो मैच तो मीन्स हो गया Malaria, ठीक है, और वी का मीन्स हो गया विराट कोहली फाइनल में है, तो वी का मीन्स हो गया प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम और प्लाज्मोडियम मलेरी और प्लाज्मोडियम ओवेली, और ए का मीन्स हो गया एनोफिल्स।
एनोफिल्स जिसको क्या होगी, वो कौन सी होगी, फीमेल होगी। तो इसमें देखो जब जब मैच याद आएगा तो अपने क्या आएंगे कि विराट कोहली फाइनल में बड़े मैचों में आउट हो जाता है, और किसकी वजह से, अनुष्का की वजह से, क्योंकि वहां अनुष्का उसको देखने चली आती है। तो देखो कि इसके अंदर क्या होती है, मेनली चार स्पेसीज होती है। तो वो vivax, plasmodium vivax, plasmodium falciparum और प्लाज्मोडियम मलेरी और प्लाज्मोडियम ओवेल, ठीक है। तो उस mosquito का जो होगा वो फीमेल एनोफिल्स mosquito होगा, ठीक है। तो मोस्ट कॉमन किस कौन सा होता है, मोस्ट कॉमन होता है इन इंडिया के अंदर वाइवेक्स, वो और कितना परसेंट होता है, सत्तर परसेंट होता है। और अपने कौन सा फेटल या डेंजर या घातक होता है, तो वो कौन सा होता है, फेटल फैल्सीपरम। और Malaria और ओवेल, इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट इसमें है कि ये जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है तो मोस्ट कॉमन देखा जाता है किसके अंदर है, इंडिया के अंदर है। और जो फैल्सीपरम है वो होता है फेटल। ये फेटल क्यों होगा, इसका रीजन ये है कि ये जब जिसका इंक्यूबेशन पीरियड कम होगा तो उस कंडीशन में साइन सिम्टम जल्दी आ जाएंगे और आर बी सी का डिस्ट्रक्शन जल्दी जल्दी होगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, स्प्लीनोमेगाली होगा, जो लिम्फेटिक ऑर्गन है अपना स्प्लीन, उसका साइज क्या होगा, बड़ा हो जाएगा और उस कंडीशन में अपने क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो इसके अंदर अपने क्या है, इसके अंदर अपने इंक्यूबेशन पीरियड देख लेते हैं कि इसका कितना होता है। इंक्यूबेशन पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड का मीन्स होता है जब एंटर करता है बॉडी के अंदर बैक्टीरिया और अपने क्या है साइन सिम्टम शो करता है, तो उसके बीच का जो ड्यूरेशन जो पीरियड होता है उसको क्या बोलते हैं अपने इंक्यूबेशन पीरियड। वाइवेक्स का कितना होता है, फोर्टीन डेज, और फैल्सीफेरम का कितना होता है, बारह डेज, और Malaria का कितना होता है, अट्ठाईस डेज, और ओवेली का कितना होता है, सेवनटीन डेज। तो फैल्सीपरम ये तो फेटल होता है, जब भी अपने कोई डेथ होती है तो उसमें अपने क्या कहते हैं, बारहवां करते हैं, तो उसके हिसाब से आपको क्या याद रखना होगा, बारहवें दिन इसका मतलब इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है, बारहवां। तो ये जो डेंजर होता है या फेटल होता है तो वो आपको इजीली याद हो जाएगा, दूसरे आपको थोड़ा याद करने होंगे। तो वाइवेक्स होता है उसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है फोर्टीन डेज, और फैल्सीपरम होता है उसका क्या होता है ट्वेल्व डेज, और Malaria होता है जिसके अंदर क्या है ट्वेंटी एट डेज, और ओवेली के अंदर है सेवनटीन डेज। तो नेक्स्ट अपने देखते हैं इसके अंदर नेक्स्ट नेक्स्ट अपने देखते हैं रिलैप्स Malaria. नेक्स्ट क्या देखना है अपने, रिलैप्स Malaria. तो रिलैप्स Malaria क्या होगा, जब अपने किसी जब अपने किसी Malaria है तो उसको अपने ट्रीट कर देते हैं, तो ट्रीट ट्रीटमेंट करने के बाद में दोबारा जब Malaria होता है उस कंडीशन को क्या बोलते हैं अपने, रिलैप्स Malaria कहते हैं। Treatment to later again, treatment to later again malaria. तो ट्रीटमेंट करने के बाद में दोबारा हो जाए Malaria तो उस कंडीशन को अपने क्या बोलते हैं, रिलैप्स Malaria बोलते हैं। और इसमें जो कौन सा होता है, वाइवेक्स और ओवेली करते हैं। तो मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, वाइवेक्स। कि रिलैप्स Malaria के जो ट्रीटमेंट करने के बाद में दोबारा हो जाता है तो वो कौन करता है, वाइवेक्स और ओवेली प्लाज्मोडियम होता है उसके द्वारा होता है। लेकिन इसमें भी, भी मोस्ट पूछे तो किसके द्वारा होता है, वाइवेक्स के द्वारा होता है, जो क्या होती है, मोस्ट कॉमन होता है। तो नेक्स्ट इसके अंदर है कि फैल्सीफेरम है जो falciparum not occur relapse malaria, not occur relapse malaria. कि जो फैल्सीफेरम है ना वो क्या है, रिलैप्स Malaria नहीं कॉज करता। कौन सा करते हैं, वाइवेक्स और ओवेल करते हैं। मोस्ट कॉमन इसमें वाइवेक्स है, लेकिन फैल्सीफेरम है वो क्या रिलैप्स Malaria नहीं करता, क्योंकि इसके अंदर जो आप साइकिल पढ़ेंगे तो उसमें आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि ये क्यों नहीं करता। तो नेक्स्ट अपन इसके अंदर देखते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन। नेक्स्ट अपन इसके अंदर देखते हैं एमओटी, जिसको क्या बोलते हैं, मोड ऑफ ट्रांसमिशन, किसके द्वारा ये फैलता है। तो ये क्या है, एक इनडायरेक्ट मेथड है। इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट मींस कि मतलब डायरेक्ट नहीं होगा, इनडायरेक्ट होगा। तो वो देखो किसके थ्रू होगा, इनडायरेक्ट वेक्टर बोर्न डिजीज। तो वेक्टर क्या होगा इसके अंदर, mosquito होगा, जो क्या करेगा, जन्म कराएगा किसको, डिजीज को। वेक्टर बोर्न डिजीज के द्वारा क्या होता है, इसका क्या होता है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन होता है। और इसमें मेथड कौन होता है, इनडायरेक्ट मेथड होता है कि जैसे एजेंट और होस्ट है, ये है बैक्टीरिया प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम है और होस्ट है, और ये क्या है, mosquito है। तो mosquito के अंदर आएगा, फिर अपने होस्ट के अंदर ह्यूमन बॉडी के अंदर आएगा। तो इस क्या है, ये मीडिएटर है, तो इसके थ्रू होता है, तो इसको क्या बोलते हैं अपने, इनडायरेक्ट। तो अब देखो वेक्टर, वेक्टर क्या है, mosquito, mosquito. और mosquito कौन सा होगा? एनोफिल्स होगा। कौन सा होगा? एनोफिल्स। और वो कौन सा होगा? फीमेल होगा, क्योंकि फीमेल ही रिप्रोडक्शन में हेल्प करती है और रिप्रोडक्शन होगा तभी तो आगे Plasmodium one person to other person के अंदर जाएगा। तो देखो कि इसके अंदर अपने क्या करते हैं, दो प्रकार से देखते हैं। एक तो अपन देखते हैं रूरल के अंदर और एक देखते हैं अपने अर्बन के अंदर। रूरल है मतलब गांव वाला और अर्बन है शहरी वाला। तो गांव वाला है, गांव वाली है तो गांव वाली के अकॉर्डिंग इसका नाम होगा, तो इसका क्या बोलते हैं? कुलसी फैंसी। गांव वाले के हिसाब से इसको क्या बोलते हैं? कुलसी फैंसी, कुलसी फैंसीज। और शहरी है तो इसका शहरी के अकॉर्डिंग नाम है, क्या बोलते हैं? स्टेफेंसी, स्टेफेंसी। तो देखो मोड ऑफ ट्रांसमिशन ये इनडायरेक्ट मेथड के द्वारा होता है और ये क्या है? वेक्टर बोर्न डिजीज है। और वेक्टर होता है इसमें जो mosquito होता है जिसको क्या बोलते हैं? एनोफिल्स। और वो कौन सा होगा? फीमेल होगा। अगर गांव के अंदर Malaria होगा तो क्या होगा? एनोफिल्स फीमेल कुलसीफेंसी के द्वारा होगा। और अगर शहर के अंदर Malaria होगा तो उसको क्या बोलेंगे? एनोफिल्स फीमेल स्टेफेंसी। तो इसके थ्रू आपको पता चल जाएगा कि गांव में होगा तो कुलसीफेंसी और शहर होगा तो स्टेफेंसी। तो इसके अंदर ये भी अपने को पता चलेगा कि कौन सा कॉज इसके द्वारा होगा। प्लाज्मोडियम जो क्रिएट करेगा तो वो शहर के अंदर करेगा तो स्टेफेंसी, और गांव के अंदर करेगा तो कुलसीफेंसी। तो नेक्स्ट अपन इसके अंदर देखते हैं, नेक्स्ट अपन देखते हैं कि इसके अंदर जो Malaria होता है तो Malaria मंथ कौन सा होता है? Malaria मंथ, तो Malaria मंथ कौन सा होगा? July to November, July to November. तो जुलाई टू नवंबर क्यों होगा कि इस कंडीशन के अंदर क्या होगा कि बरसाती मतलब रेनी सीजन होगा। क्या होगा? Rainy season. तो ये क्या एक सीजनल डिजीज है, क्योंकि इस कंडीशन में क्या होगा? रेनी सीजन होगा। तो इस कंडीशन में पानी इकट्ठा होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा? mosquito रिप्रोडक्शन करेंगे, मतलब बहुत सारे mosquito मच्छर पैदा हो जाएंगे, तो उस कंडीशन में अपने क्या Malaria होने के चांस ज्यादा होगा। तो Malaria मंथ कौन सा होगा? जुलाई टू नवंबर। इसके अंदर इसमें बरसात वगैरह ज्यादा होती है, ठीक है, तो उसको अपने क्या बोलते हैं? Rainy season. तो नेक्स्ट इसके अंदर है साइन सिम्टम। नेक्स्ट इसके अंदर अपने साइन सिम्टम। साइन सिम्टम क्या थ्री स्टेज के अंदर है, थ्री स्टेज के अंदर। तो फर्स्ट है इसके अंदर है कोल्ड, और सेकंड है इसके अंदर है हॉट, और थर्ड है इसके अंदर है स्वेटिंग।
स्वेटिंग। तो अपने फर्स्ट करते हैं कोल्ड। तो कोल्ड होगा तो इसके अंदर क्या होगा, अपने को क्या मिलेगी देखने को, शिवरिंग, और साथ में क्या होगा, हेडेक। और वो इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो कितना होता है, पंद्रह टू सिक्सटी मिनट। कितना होता है टाइम ड्यूरेशन इसका, पंद्रह टू सिक्सटी मिनट। और हॉट होगा तो उसके अंदर क्या होगा, अपने को क्या मिलेगा हॉट के अंदर, high grade fever, high grade fever, या अपने कह सकते हैं चालीस डिग्री सेल्सियस से अबो या चालीस डिग्री सेल्सियस या एक सौ एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट। तो इसमें क्या है, हाई ग्रेड फीवर देखने को मिलेगा। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो कितना होता है, टू टू सिक्स आवर्स, मतलब दो से छह घंटे के अंदर। और स्वेटिंग के अंदर क्या होता है, किसके अंदर क्या होगा, रिड्यूस फीवर, और इसके अंदर जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो कितना होगा, रिड्यूस फीवर। और इसके अंदर एक होता है प्रोफ्यूज स्वेटिंग, कि स्वेट आएगी वो क्या है, प्रोफ्यूज बदबू देगी अपने को। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो कितना होता है, टू टू फोर आवर्स। देखो तो साइंस सिम्टम के अंदर इसके अंदर अपने क्या है, तीन स्टेज होती है, जैसे कोल्ड, हॉट और स्वेटिंग। पहले उसको ठंड लगेगी, फिर उसको फीवर आएगा और उसके बाद में उसका फीवर है वो कम हो जाएगा, मतलब रिड्यूस नॉर्मल में आ जाएगा। तो कोल्ड होगा तो उस कंडीशन में अपने शिवरिंग होगी और हेडेक होगा, और उसमें जो टाइमिंग होता है वो पंद्रह से साठ मिनट तक चलेगा ये कंडीशन कोल्ड स्टेज है तो। फिर उसके बाद में फीवर होगा, हॉट स्टेज आएगी, तो हॉट स्टेज के अंदर क्या होगा, हाई ग्रेड फीवर आएगा, जो क्या होगा चालीस डिग्री सेल्सियस या एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट, या इसका जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो दो से छह घंटे का होगा। और स्वेटिंग के अंदर क्या है, रिड्यूस फीवर, इसके अंदर स्वेटिंग आएगा तो फीवर क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। और अपने को क्या देखने को मिलेगी, प्रोफ्यूज स्वेटिंग, मतलब स्वेटिंग जो पसीना है वो अपने को क्या बदबू देगा। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो कितना टाइम का है, दो से चार घंटे के बाद, मतलब ये सर्कल दोहराता रहेगा। तो नेक्स्ट अपने जो है इसके अंदर अपने डायग्नोस और इसके अंदर साइकिल है और स्टेज है और ट्रीटमेंट है, तो वो अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thanks dear.